नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रिदर्शनी सेंग और आप देख रहे हैं खुलासा नियोज तो आप सबको पता ही है कि उर्मीला मातोंगर ने जो की एक बहुती प्रसिद बॉलिवूड अभिनेत्री थी उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी जोइन की और जोइन भी की और छोड़ भी दी इस्तीफा भी दे दिया लेकिन क्या असली वज़ा है इस्तीफा देने की क्यों मीला मातोंगर ने कॉंग्रेस पार्टी से अच्छानक रातो रात इस्तीफा दे दिया असली वजा हम आपको बताएंगे मामला शुरू होता है 23 माई 2019 से जी हाँ लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आने से 7 दिन पहले तो उर्मिला मातोंगर ने अपने प्रदेश अध्याक्षय उस समय के जो की मिलिंद द्योडा थे उनको एक गुप्त पत्र लिखा अब उस गुप्त पत्र में उन्होंने क्या लिखा उन्होंने एक तरह से साफ साफ ये कह दिया कि हम ये चुनाव हार रहे हैं और हार का कारण जो है वो वहां के स्थानिय नेता और संगठन है वो मुझे काम नहीं करने दे रहे हैं या जमीनी हाकिकत से वाकिफ नहीं होने दे रहे हैं संगठन कॉंग्रेस का कहीं न कहीं बहुत ही जादा कमजोर है अंधरूनी गुटबाजी जो की कॉंग्रेस में इस समय बहुत ही जादा मशूर है वो हो रही है उसके बाद जब जैसी ही इनोंने ये गोपनिये पत्र उर्मिला मातोंगर ने अपने प्रदेश अध्यक्ष को दिया ये पत्र जो था सम्हाओ किसी तरीके से ये सारवजनिक हो गया और हर किसी को पता लग गया कि उन्होंने किन-किन नेताओ का नाम उस पत्र में लिखा था और क्या-क्या शिकाईते लगाई थी तो मतलब अगर मैं उसको आसान भाशा में आपको समझाने की कोशिश करूँ तो इसका अर्थ ये होता है कि मालने जे आप किसी ओफिस में रहते हैं और आपने किसी काम की चुगली चुपके से जाके अपने बॉस को की और आपके बॉस ने वो information सारजनिक कर दी तो आपको एक किसम से बेस्ती महसूस होती है कि मीरी जो information थी या मीरी जो सूचना थी वो सारजनिक कर दी गई तो सरफ इतनी सी ही बास से उर्मीला मातोंगर ने पाटी छोड़ थी तो शायद वो face नहीं कर पाई है शायद को जो भी कारण होगा लेकिन उसके बाद पाटी के बहुत सारे नेताओं ने उन्हें समझाने की कोशिश की संजे निरुपम जो की कॉंग्रेस के पहले मराश्टरा के मुंबई के प्रदेश अध्यक्ष ते उनका भी statement आया कि उन्हें थोड़ा सा patience रखना चाहिए और पाटी में इस किसम की घटनाएं होती ही रहती है इतना दिल पे नहीं लगाना चाहिए लेकिन शायद उर्मीला ने इस बात को बहुत जादा दिल पे लगा लिया खैर आप हमारे चैनल को दिल पे लगा लिजे और हमारे चैनल को लाइक कर दीजे चैनल जरू सब्सक्राइब कर लिजेगा लाल बटन दबा के और घंटी भी दबा दीजेगा ऐसी मज़दार खबरे सुनने के लिए और देखते रहिएगा खुलासा नियोस